नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel online exam mission पर। दोस्तों, हमारे चैनल पर जूनियर असिस्टेंट के लगातार आपके यहाँ पर वीडियो प्रोवाइड कराए जा रहे हैं, तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं और हमने प्लेलिस्ट बना दिया है तो वहाँ पर आप सभी वीडियो देख सकते हैं। चलते हैं, स्टार्ट करते हैं। उत्तर प्रदेश स्पेशल का ये पार्ट है। कर आपसे कि वर्तमान में उत्तर प्रदेश में कुल कितने टसर रेशम फार्म हैं? टसर रेशम फार्म है कितने हैं? तो यहाँ पर आपके राइट आंसर आपका जो हो जाएगा वो आपका हो जाएगा ऑप्शन राइट आपका बी, आपके छप्पन आपके कह सकते हैं, जैसे कि आपके सोनभद्र, चंदौली, मिर्जापुर, झांसी, ललितपुर, फतेहपुर, बांदा, चित्रकूट, महोबा, जालौन, सुल्तानपुर, मथुरा आदि जिलों में आपके टसर रेशम फार्म आपके विकास की परियोजना चलाई जा रही है, ठीक है ना। और उत्तर प्रदेश में कुल कितने हैं? तो आपके छप्पन आपके कह सकते हैं आपके फार्म हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला है कि रेशम अनुसंधान एवं विकास केंद्र कहाँ पर है? रेशम अनुसंधान एवं विकास केंद्र कहाँ पर है? ये आपका जो स्थित है आपके 19 का ऑप्शन राइट आपका हो जाएगा बी नंबर आपके गोंडा में। कहाँ पर है? ये आपके उत्तर प्रदेश में सहतूती रेशम का अनुसंधान और विकास फार्म है, जो कि कह सकते हैं आपके कहाँ पर है? गोंडा, सुभागलपुर। यहाँ पर गोंडा में पड़ता है आपका सुभागलपुर, वहाँ पर आपका स्थित है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला है कि उत्तर प्रदेश की महत्वपूर्ण नकदी फसल कौन सी है? उत्तर प्रदेश की बात पूछ रहा है तो उत्तर प्रदेश की महत्वपूर्ण नकदी फसल हो जाएगी आपकी गन्ना। याद रखिए ऑप्शन राइट आपका डी हो जाएगा, गन्ना हो जाएगा, ठीक है। या देखा जाए तो गन्ने पूरे देश का लगभग 50% आपका ये आपके राज्य में उत्पादन होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला है कि 1903 ईस्वी में प्रतापपुर में भारत की पहली चीनी मिल स्थापित की गई थी। प्रतापपुर उत्तर प्रदेश के किस जिले में स्थित है? ये आपका जो स्थित है आपके ऑप्शन राइट आपका फर्स्ट आपके देवरिया में। कहाँ पर है? आपके देवरिया में है, देवरिया, ठीक है। ये भारत की पहली चीनी मिल आपकी स्थापित की गई थी उन्नीस सौ तीन ईस्वी में प्रतापपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला है कि भारत की पहली चीनी मिल कहाँ स्थापित की गई थी? तो भारत की पहली चीनी मिल कहाँ स्थापित की गई? ऑप्शन राइट आपको यहाँ पर हो जाएगा कौन सा? देवरिया। आंसर आपका फर्स्ट हो जाएगा देवरिया आपकी, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन का आते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला है कि उत्तर प्रदेश में गन्ना विभाग का गठन कब किया गया? उत्तर प्रदेश में गन्ना विभाग का गठन कब किया गया था? तो ये गन्ने की अच्छा पैदावार को देखते हुए 1935 ईस्वी में गन्ना विभाग का गठन किया गया। ऑप्शन राइट आपका थर्ड हो जाएगा 1935 में, ठीक है ना। और नेक्स्ट क्वेश्चन का आते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला है कि उत्तर प्रदेश में अर्थात वर्तमान में उत्तर प्रदेश में कुल कितनी गन्ना विकास परिषदें हैं? कितने आपकी गन्ना विकास परिषदें हैं? ये हैं आपकी आपकी 140। कितनी है? 140 गन्ना विकास परिषदें हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला है कि उत्तर प्रदेश गन्ना किसान संस्थान कहाँ स्थापित किया गया है? उत्तर प्रदेश गन्ना विकास संस्थान आ, किसान संस्थान कहाँ स्थापित किया गया है? उत्तर प्रदेश गन्ना किसान संस्थान कहाँ संस्थापित किया गया है?
ये किया गया है आपके लखनऊ में। कहाँ पर किया गया है? लखनऊ में किया गया है, याद रखिएगा लखनऊ में, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला है कि उत्तर प्रदेश गन्ना शोध परिषद की स्थापना कब की गई थी? इसकी स्थापना आपकी की गई थी जो कि ऑप्शन राइट आपका हो जाएगा फर्स्ट 1976 से 77 के बीच में, ठीक है। उत्तर प्रदेश गन्ना शोध परिषद का गठन किया गया था और इसके तहत आपके नौ गन्ना केंद्र आपके बीज संवर्धन क्षेत्र आपके क्रम से जैसे मुजफ्फरनगर, गोरखपुर, लखीमपुर खीरी, कुशीनगर, गाजीपुर, सुल्तानपुर, बलरामपुर में आपके और कुशीनगर तथा लखीमपुर खीरी में आपके दो दो केंद्र स्थापित किए गए थे। इस प्रकार से आंसर राइट आपका फर्स्ट हो जाएगा। नेक्स्ट कर आपसे वर्तमान में उत्तर प्रदेश में कुल कितने चीनी परिक्षेत्र हैं? ठीक है, चीनी परिक्षेत्र हैं वर्तमान में कितने क्षेत्र हैं यहाँ पर? आपके चार ऑप्शन है। राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा भाई? तो राइट आंसर आपके यहाँ पर हो जाएगा बी नंबर, आपकी तीन क्षेत्र हैं। अर्थात वर्तमान में राज्य में कुल आ, देखा जाए तो आपके नौ क्षेत्रों में, नौ क्षेत्रों में जैसे मेरठ, सहारनपुर, मुरादाबाद, बरेली, लखनऊ, फैजाबाद, देवीपाटन, गोरखपुर व देवरिया। लेकिन गन्ना जो आपके कह सकते हैं गन्ना परिक्षेत्र जो आपके हैं वो आपके तीन, मेरठ, बरेली व लखनऊ में है, ठीक है ना, जो कि चीनी परिक्षेत्र हैं। तो इस प्रकार से आंसर राइट आपका कौन हो जाएगा? बी हो जाएगा। नेक्स्ट कर आपसे चुनार, चुर्क एवं डल्ला सीमेंट कारखानों को उत्तर प्रदेश सरकार से किसने खरीदा था? देखिए पहले आपकी जो चुर्क वगैरह है ये उत्तर प्रदेश के ही थे, लेकिन कुछ समय पहले यहाँ पर यूपी की सरकार से खरीद लिया था। ये किसने खरीदा था? तो आपका 28 का ऑप्शन राइट आपका हो जाएगा बी, आपके जेपी ग्रुप ने। किसने? जेपी ग्रुप ने खरीदे थे उत्तर प्रदेश में सीमेंट के कारखाने चुनार एवं आपके कजराहट जो कि आपके मिर्जापुर क्षेत्र में आपके चुर्क डल्ला, ठीक है। चलिए नेक्स्ट कर आपसे कि उत्तर प्रदेश का कौन सा जनपद चमड़े का बड़ा केंद्र है? चमड़े का बड़ा केंद्र कौन सा है? तो ये बड़ा केंद्र जो आपका है वो आपके कहाँ पर है? आपके कानपुर में। याद रखिए चमड़ा उद्योग का मुख्य केंद्र आपका कौन है? कानपुर में है। वैसे आपके आगरा में भी है, लखनऊ में भी है, ठीक है। तो जो मैक्सिमम आपके हैं वो आपके कानपुर में है, ठीक है। और इससे बनते क्या है? जैसे आपकी चमड़े के जूते, सूटकेस, जीन, पेटियाँ आदि बनती हैं इसकी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला है कि उत्तर प्रदेश राज्य चीनी निगम लिमिटेड की स्थापना कब की गई? उत्तर प्रदेश राज्य चीनी निगम लिमिटेड की स्थापना कब की गई थी? ये स्थापना की गई थी आपकी 1971 में। कब की गई थी? 1971 के अंतर्गत आपकी की गई थी, ठीक है। और देखा जाए कि जो आपकी राज्य चीनी निगम लिमिटेड की स्थापना की गई और जिसके अधीन वर्तमान में 33 मिले हैं, ठीक है, इसमें से 22 आपके बंद भी हो चुकी हैं। चलिए नेक्स्ट कर आपसे कि चमड़ा उत्पादन में उत्तर प्रदेश का देश में कौन सा स्थान है? तो चमड़ा उत्पादन में उत्तर प्रदेश का देश में द्वितीय स्थान है। कौन सा स्थान है? द्वितीय स्थान है, याद रखिएगा द्वितीय स्थान। ऑप्शन राइट आपका बी हो जाएगा।
नेक्स्ट कर आपसे, हिंदुस्तान एल्युमिनियम कॉरपोरेशन कहाँ पर है? हिंदुस्तान एल्युमिनियम कॉरपोरेशन कहाँ पर है? तो हिंदुस्तान जो कह सकती है एल्युमिनियम उद्योग में बॉक्साइट अयस्क से एल्युमिनियम का पिंड या चादरें बनाई जाती हैं। अर्थात ये ऑप्शन राइट आपका जो हो जाएगा, ये हो जाएगा डी नंबर रेणुकूट। कहाँ पर है आपके? रेणुकूट में है हिंडाल्को, ठीक है, उसके अंतर्गत आपको किया जाता है। और नेक्स्ट क्वेश्चन का आते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला है कि उत्तर प्रदेश में दिया सलाई उद्योग का प्रमुख केंद्र कौन है? उत्तर प्रदेश में दिया सलाई का प्रमुख केंद्र कौन सा है? ये केंद्र आपका है तैंतीस का ऑप्शन राइट आपका ए हो जाएगा आपका बरेली, ठीक है। कौन है उत्तर प्रदेश में दिया सलाई का मुख्य केंद्र कौन है? बरेली में है, ठीक है। वैसे इसके अतिरिक्त देखा जाए तो सहारनपुर में, इलाहाबाद, लखनऊ, मेरठ, छावनी, रामपुर में भी आपकी बनाई जाती है, लेकिन मुख्य केंद्र आपका है बरेली। नेक्स्ट कर आपसे, उत्तर प्रदेश का कौन सा जनपद कांच की चूड़ियों के लिए प्रसिद्ध है? कांच की चूड़ियों के लिए प्रसिद्ध है, ये आपका जनपद कौन सा है? चौंतीस, चौंतीस का ऑप्शन राइट आपका थर्ड फिरोजाबाद, याद रखिएगा फिरोजाबाद कांच की चूड़ियां बनाने के लिए विश्वविख्यात केंद्र है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला है कि उत्तर प्रदेश में चीनी मिट्टी उद्योग के लिए कौन सा जनपद प्रसिद्ध है? चीनी मिट्टी उद्योग के लिए, तो चीनी मिट्टी उद्योग के लिए प्रसिद्ध है आपका ये कौन? तो 35 का ऑप्शन राइट आपका बी हो जाएगा बुलंदशहर, जो एक, एक जगह पड़ती है खुर्जा, ठीक है, बुलंदशहर आपका है खुर्जा, ठीक है। तो 35 का ऑप्शन राइट आपका बी सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला है, उत्तर प्रदेश औद्योगिक सहकारी संघ की स्थापना कब की गई? उत्तर प्रदेश औद्योगिक सहकारी संघ की स्थापना कब की गई थी? ये कब की गई थी? आपके उन्नीस सौ बावन, ऑप्शन राइट आपका थर्ड हो जाएगा, उन्नीस सौ बावन में की गई थी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट कर आपसे यहाँ पर कि उत्तर प्रदेश वित्तीय निगम की स्थापना कहाँ पर की गई? उत्तर प्रदेश वित्तीय निगम की स्थापना कहाँ पर की गई? ये की गई थी आपके कानपुर में। कहाँ पर की गई थी? तो आपके कानपुर में की गई थी उत्तर प्रदेश वित्तीय निगम की स्थापना, ठीक है, कानपुर में एक नवंबर उन्नीस सौ चौवन को कानपुर में की गई थी, ठीक है। और वर्तमान में देखा जाए निगम के कुल आपके उन्नीस क्षेत्रीय कार्यालय हैं, जिनमें से सत्रह उत्तर प्रदेश में हैं। नेक्स्ट कर आपसे कि प्रादेशिक औद्योगिक व पूंजी निवेश निगम की स्थापना कहाँ पर की गई? तो औद्योगिक पूंजी व निवेश जो निगम की स्थापना की गई ये आपकी की गई लखनऊ में, ठीक है। ऑप्शन राइट आपका डी हो जाएगा लखनऊ में। कब? तो उन्नीस सौ बहत्तर में, ठीक है, उन्नीस सौ बहत्तर में लखनऊ में की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला है कि उत्तर प्रदेश लघु उद्योग निगम लिमिटेड की स्थापना कहाँ पर की गई? उत्तर प्रदेश लघु उद्योग निगम लिमिटेड की स्थापना कहाँ पर की गई? ये की गई थी आपके कानपुर में। ऑप्शन राइट आपका बी कानपुर में की गई थी, ठीक है, कानपुर में की गई थी। और ये कब की गई थी? तो आपके उन्नीस सौ अट्ठावन में कानपुर में की गई थी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला है कि उत्तर प्रदेश निर्यात निगम लिमिटेड की स्थापना कहाँ पर की गई? उत्तर प्रदेश निर्यात निगम की जो स्थापना की गई कहाँ पर की गई? ये की गई आपके लखनऊ में। ऑप्शन राइट आपका यहाँ पर डी हो जाएगा, लखनऊ में की गई थी 20 जनवरी उन्नीस सौ छियासठ को लखनऊ में, ठीक है। और ये एक पब्लिक लिमिटेड कंपनी के द्वारा आपकी की गई थी, जिसका उद्देश्य था हस्तशिल्प एवं हथकरघा वस्तुओं का विकास एवं विपणन करना। नेक्स्ट कर आपसे कि उत्तर प्रदेश व्यापार प्रोत्साहन प्राधिकरण की स्थापना कब की गई? उत्तर प्रदेश व्यापार प्रोत्साहन प्राधिकरण की स्थापना कब की गई? इकतालीस का ऑप्शन राइट आपका फर्स्ट हो जाएगा उन्नीस में की गई थी। कब की गई थी? उन्नीस सौ चौरानवे में की गई थी उत्तर प्रदेश व्यापार प्रोत्साहन अधिकरण की स्थापना। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला दिया है कि राज्य औद्योगिक विकास निगम लिमिटेड की स्थापना कहाँ पर की गई? राज्य औद्योगिक विकास निगम लिमिटेड की स्थापना कहाँ पर की गई? ये की गई थी आपके कानपुर में। ऑप्शन राइट आपका फोर आपके कानपुर में की गई थी। ठीक है, मार्च 1961 में। नेक्स्ट कर आपसे कि राज्य चर्म विकास एवं विपणन निगम लिमिटेड की स्थापना कहाँ पर हुई? तो ये आपका चर्म विकास एवं विपणन निगम की जो लिमिटेड की स्थापना की गई, ये की गई थी आपके आगरा में। ठीक है, कहाँ पर? ये देखिए, राज्य चर्म विकास एवं विपणन निगम की स्थापना जो लिमिटेड है तो आपकी आगरा में। नेक्स्ट कर आपसे, उत्तर प्रदेश इलेक्ट्रॉनिक्स निगम लिमिटेड कहाँ पर है? उत्तर प्रदेश इलेक्ट्रॉनिक्स निगम लिमिटेड कहाँ पर है? ये आपके पड़ता है लखनऊ में। ऑप्शन राइट आपका चवालीस का फर्स्ट हो जाएगा लखनऊ में। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे यहाँ पर अगला है पैंतालीस नंबर कि उत्तर प्रदेश में कितने इनलैंड कंटेनर डिपो हैं? उत्तर प्रदेश में कितने इनलैंड कंटेनर डिपो हैं? तो ये डिपो हैं आपके दो, सॉरी ऑप्शन आपका बी हो जाएगा सात। देखो, समुद्र तट से अधिक दूरी होने के कारण उत्तर प्रदेश में सात इनलैंड कंटेनर डिपो की स्थापना की गई। कहाँ पर? मेरठ, सहारनपुर, मुरादाबाद, फिरोजाबाद, कानपुर, आगरा और वाराणसी में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला है कि उत्तर प्रदेश का प्रथम इंडस्ट्रियल टाउन कौन सा है? उत्तर प्रदेश का प्रथम इंडस्ट्रियल टाउन कौन सा है? छियालीस का जवाब आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। नेक्स्ट पार्ट में इसका जवाब आपको देखने को मिलेगा। आप लोग तैयारी स्टार्ट कर दीजिए, ठीक है। और ये पेपर लीक की जो सिस्टम है, देखो होता ही रहता है। यूपी का ऐसा कोई एग्जाम एग्जाम नहीं होता है जहाँ पर आपकी लीक ना हो पेपर, ठीक है। और लीक पेपर में ही बच्चे पास हो रहे हैं। अब ये समझिए कि आपके पास वैकेंसी एक हज़ार आती है तो ये समझ लीजिए कि नहीं आठ सौ वैकेंसी में हमको क्रॉस करना है, ये तो समझ सकते हैं ना। तो भाई होना ही है, और हमने बता दिया है अगर आपको जॉब पाना है तो इन्हीं में से आपको जॉब पाना है, या तो पढ़ाई छोड़ दीजिए तो ये तो है, ठीक है। अगर पढ़ाई करना है तो और अच्छे से मेहनत करिए, मेहनत बिल्कुल दिल और दिमाग से करिए पूरी तरीके से, ठीक है, तभी सिलेक्शन संभव है आपकी यूपी में। चलिए हम लोग मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय दोस्त।